हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? सो, आज हम इस चैप्टर में पढ़ने जा रहे हैं human eye and colourful world. अब आप सोचेंगे कि Human Eye बायो का सब्जेक्ट लग रहा है, लेकिन ये तो फिजिक्स के अंदर हम पढ़ रहे हैं। नहीं, ऐसा है कि फिजिक्स में हम वो चीज़ें पढ़ते हैं जो नेचुरल फिनोमिनाज होते हैं, ठीक है। तो आई, आँख से हम कैसे देख पा रहे हैं, वो एक नेचुरल फिनोमिना है। उसके बाद हम Prism के बारे में पढ़ेंगे कि Prism क्या होता है, उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, वगैरह वगैरह। हमें इंद्रधनुष क्यों दिखता है, और हमें और क्या पढ़ेंगे कि भाई क्या सूरज जो है हमें उसी वक्त उगता हुआ दिखता है जिस वक्त वो उग रहा है, या फिर उससे पहले दिखता है या बाद में। और ऐसा क्या है कि तारे टिमटिमा रहे हैं, प्लैनेट्स क्यों नहीं टिमटिमाते, प्लैनेट्स हम उन्हें इतने अच्छे से क्यों नहीं देख पाते, वगैरह वगैरह। ये सब हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। सो, ये सारे के सारे मेरे सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, आप मेरे साथ इन पे जुड़ सकते हैं। मेरी video की हर एक नोटिफिकेशन आपको इन सब पर मिलेगी। अच्छा, आप अगर टेलीग्राम पे जुड़ते हैं तो आपको मेरी पुरानी वीडियोस की नोटिफिकेशन और video लिंक्स एक साथ मिल जाएंगे। आपको कहीं और घूमने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कहीं और सर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको जो भी चा-, अ, video हो आप उस पर से देख सकते हैं। <clears throat> Sorry, आप मेरे साथ Unacademy पे भी जुड़ सकते हैं। मेरे Unacademy का यूज़र नेम केशवम 95 है। ओके, सो आगे चलते हैं। ये सारे टॉपिक आज हमें कवर करने हैं। अगर किसी को लगता है कि उसे कोई और टॉपिक मतलब स्पेसिफिक जैसे Myopia पढ़ना है, उस पर जा सकता है वो, ठीक है। अ, मैं ये सारे टॉपिक लाइन वाइज करवाऊंगा। सो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे, अ, एक सेकेंड, हाँ, सबसे पहले हम देखेंगे Human Eye के पार्ट्स क्या क्या होते हैं। जैसा कि ये एक डायग्राम है Human Eye का, इसके अंदर जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर है उसे हम कहते हैं कॉर्निया। आउटर मोस्ट लेयर जो ट्रांसपेरेंट है, जो आपकी आंखों का जो सबसे पहली लेयर है उसे हम कहते हैं कॉर्निया। इसका मेन काम क्या है कि जितनी भी लाइट है उसे अंदर की तरफ रिफ्रैक्ट करवाना, ठीक है, रिफ्रैक्शन करवाना लाइट का। उसके बाद आता है एक्वस ह्यूमर। एक्वस ह्यूमर देखो, ये हमारी कॉर्निया और आइरिस के बीच में एक लिक्विड होता है, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा आइरिस। आइरिस क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा कई लोगों की आइज जो होती है वो ब्लू होती है, कईयों की ब्लैक होती है, ठीक है, वो आइरिस का कलर है, ठीक है। आइरिस जो आप कई भाई कई बार कहते हैं ना कि भाई आंखें इसकी ब्लैक है, इसकी ब्लू है, इसकी ब्राउन है, वो आइरिस का कलर होता है, ठीक है। ये एक मसल होता है डार्क कलर का, मेनली आपको डार्क शेड्स में मिलेगा, जो कंट्रोल करता है कि प्यूपिल का साइज क्या होगा, ठीक है। यही आइरिस आपके प्यूपिल का साइज को, अ, कंट्रोल करता है। अब हम देखते हैं प्यूपिल क्या है। प्यूपिल वो विंडो है जो आँख के बीच में जो हल्का सा मतलब झिल्ली सी होती है ना, छेद, जिसके अंदर से लाइट अंदर जा पाती है, उसे हम कहते हैं प्यूपिल। प्यूपिल कंट्रोल करता है कि भाई कितनी लाइट अंदर जाएगी, ठीक है। अगर क्वेश्चन आ जाए कि which regulate the amount of light entering to the eye, तो आपका आंसर आएगा प्यूपिल, not iris. Iris नहीं है इसका आंसर, आइरिस इसका आंसर नहीं है, इसका आंसर है प्यूपिल, ठीक है। इसको याद रखना, ये एमसीक्यू में पूछा जाता है, ठीक है। और ये तो क्या आपके मतलब मेन जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं, जो टेंथ के बेसिस पे होते हैं, उन पे भी ये क्वेश्चन आ जाता है।
उसके बाद क्या होता है, अच्छा प्यूपिल का काम ये कैसे कंट्रोल करता है, जैसे कि आप कभी ये वैसे एक्सपेरिमेंट आप अपने घर में कर सकते हैं, फिजिक्स के जितने भी एक्सपेरिमेंट है टेंथ के आप लगभग अपने घर पे कर सकते हैं। इलेक्ट्रिसिटी के लिए मैं मना करूंगा, इलेक्ट्रिसिटी से आप शॉक भी खा सकते हैं, उसके एक्सपेरिमेंट करेंगे तो। तो प्यूपिल आप कभी ना अपनी आँख पे, आप कभी ऐसा कोशिश देखना कि शीशे में खड़े होके अपनी आँख पे हल्की सी लाइट मारोगे तो क्या होगा कि जो आपका जो प्यूपिल है उसका साइज कैसा हो जाएगा, स्मॉल हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि ये चाहता है कि कम से कम लाइट अंदर जाए, क्योंकि अंदर एक लेंस लगा हुआ है, उस लेंस का काम क्या है, सारी की सारी लाइट को एक पॉइंट पे कंसंट्रेट करना। अगर ज़्यादा लाइट अंदर जाएगी तो ज़्यादा लाइट एक पॉइंट पे कंसंट्रेट होगी, जिसकी वजह से आपका जो रेटिना है, जिसकी वजह से आप देख पा रहे हो, वो जल भी सकता है। और जैसे आप किसी डार्क रूम में जाते हो, ठीक है, किसी डार्क रूम में जाते हो तो आपका जो प्यूपिल होता है उसका साइज क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। प्यूपिल का साइज क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है। क्यों? क्योंकि अंधेरे रूम में आप कुछ देख नहीं पा रहे हो, आपकी आंख क्या कोशिश करती है कि ज़्यादा से ज़्यादा अंदर लाइट जाए ताकि कुछ तो हम देख पाएँ। ओके, तो ये सारा प्यूपिल का हमने काम देख लिया। अब मैं इसे रब कर दूं एक सेकेंड। सो अब बात आती है, किसी को अगर कोई डाउट हो, कुछ भी डाउट हो, आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। ओके, उसके बाद आते हैं हमारी लेंस। हमारे लेंस कैसे नेचर के है, हमारे जो लेंस है ये कन्वर्जिंग नेचर का है, ठीक है। ये क्या करता है, सारी लाइट को एक तरफ एक पॉइंट पे कन्वर्ज कर देता है, ठीक है। ये एक जेली टाइप का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, कुछ ऐसा ही दिखता है जैसा हमारा कन्वेक्स लेंस होता है। ओके, इसका काम क्या है, लाइट को फोकस करवाना। और ये कैसी इमेज बनाता है रेटिना पे, ये रेटिना पे रियल और इन्वर्टेड इमेज बनाता है। वो बाद में हमारा दिमाग अपने आप सीधी कर लेता है, वो हमारे दिमाग का काम है। लेकिन जो इमेज बन रही है वो कैसी बन रही है, रियल और इन्वर्टेड इमेज बन रही है। किसकी वजह से, लेंस की वजह से। अब ये लेंस, अब देखो आपने देखा होगा कि आप पास की चीज़ों को भी देख पाते हैं, दूर की चीज़ों को भी देख पाते हैं। ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा इसलिए हो जाता है क्योंकि इस लेंस के साथ हमारे ये जो सिलरी मसल्स जुड़े हुए हैं, सिलरी मसल्स, ये क्या करते रहते हैं, इसकी फोकल लेंथ एडजस्ट करते हैं डिपेंडिंग अपॉन कि हम किस चीज़ को देख रहे हैं, कितने डिस्टेंस की चीज़ को हम देख पा रहे हैं। ओके, तो ये जो सिलरी मसल्स हैं वो क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं किसको, focal length of lens. Lens की फोकल लेंथ को कंट्रोल कौन करता है, सिलरी मसल्स। आप इनके ऊपर ना, ये जितना भी मैं अब तक करा रहा हूँ पार्ट्स के ऊपर एक एमसीक्यू बन जाता है, ठीक है, इनके ऊपर एक एमसीक्यू बन जाता है। क्यों, अगर आपको ये याद हो गया तो आपके एमसीक्यू तो बिल्कुल भी कहीं नहीं जाएंगे। ओके, उसके बाद क्या आता है, उसके बाद एक लिक्विड और भरा होता है जिसे हम कहते हैं विट्रस ह्यूमर। हमारी आंख के इस पोर्शन में एक विट्रस ह्यूमर भी होता है। बाकी वेन्स वगैरह भी, ब्लड वेसल्स भी जुड़ी होती हैं उनके साथ।
लास्ट काम क्या होता है, यहाँ पे होता है हमारा रेटिना, ठीक है। आ, मैं दूसरे कलर से आपको दिखा दूँ, शायद आपको अच्छे से दिख जाए। आ, हाँ ये देखो, यहाँ बिल्कुल एंडिंग पे क्या होता है, रेटिना। ऐसे एक रेटिना होता है, ठीक है, एक लेयर होती है, एक फिल्म टाइप होता है रेटिना। उसका क्या काम होता है, वो देखो लाइट सेंसिटिव सेल्स से मिलकर बना होता है। इसके अंदर कई टाइप के सेल होते हैं, रोड्स हैं एंड कॉन्स, दो टाइप के तो ये सेल होते हैं, ठीक है। इनका हर एक का अलग अलग काम होता है, रोड्स का अलग काम होता है, कॉन्स का अलग काम होता है। तो ये काम क्या करते हैं, जो इमेज यहाँ बन रही है उसको इसको यानी फोटो इलेक्ट्रिक वे में भेजते हैं, यानी जो इमेज यहाँ बन रही है ना उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल से भेजते हैं, किसके थ्रू, ऑप्टिकल नर्व के थ्रू। किसमें भेजते हैं, दिमाग में भेजते हैं। दिमाग उसे अपने आप पहचान लेता है कि भाई हाँ ये चीज़ इतनी दूर है, इसका मतलब ये इतने टू डायमेंशनल चीज़ है, ये थ्री डायमेंशनल है, वगैरह वगैरह। वो दिमाग का काम है, ठीक है। मेन चीज़ क्या है, रेटिना। रेटिना अगर डैमेज हो जाता है तो किसी के भी आँख मतलब वो अंधा हो सकता है, ओके। बाकी सारी चीज़ें ठीक करी जा सकती है। कॉर्निया के कुछ हो जाए तो कोई नहीं, कॉर्निया की एक नहीं तीन चार लेयर होती है, उसको जला के हटाया भी जा सकता है, ठीक है। जिनका आंखों का चश्मा उतरता है ना, लेजर ऑपरेशन, वो क्या करते हैं, कॉर्निया को ही जला के, मतलब एक आधा कॉर्निया डैमेज हो जाता है उसे जला के हटा देते हैं, ओके, लेजर से हैं। और भी चीज़ें, लाइंस वगैरह भी चेंज हो जाते हैं, लेकिन अगर रेटिना को कुछ हो गया तो बंदा प्रॉपर ही मतलब ब्लाइंड हो जाएगा, समझे। उसके रेटिना किससे जुड़ा होता है, ऑप्टिकल नर्व से जुड़ा होता है। ऑप्टिकल नर्व इलेक्ट्रिकल सिग्नल कहाँ भेजती है, ब्रेन में। इसको हम चैप्टर सेवन में भी पढ़ेंगे इसके बारे में। सो, आ जाते हैं। अब कुछ ऐसा भी होगा कि हम हमारे जो हमारे लिए कुछ ऐसी भी चीज़ें होंगी जो जिससे ज़्यादा पास करेंगे तो हम देख नहीं पाएंगे, और कुछ ऐसी भी होगी हमारी आँख की लिमिट कि इससे ज़्यादा दूर का हम देख नहीं पाएंगे। कुछ तो होगी ना, क्योंकि हर चीज़ की कोई ना कोई लिमिट है। तो ऐसा पॉइंट जिसके जिसके बाद हमें ढंग से दिखे ना, उसे तो हम कहते हैं नियर पॉइंट। और Human Eye का नियर पॉइंट है 25 सेंटीमीटर। अब इसमें ये सुनने के बाद कई बच्चे अपनी आँख को, आँख के पास ज़्यादा पास चीज़ें ला के देख पाए, देखने की कोशिश करेंगे, लेकिन <clears throat> बात यह है कि 25 सेंटीमीटर तक आप इजीली देख सकते हैं, ठीक है, इजीली देख सकते हैं। अगर आप ऑब्जेक्ट को और पास लाओगे तो ठीक है आप देख पाओगे, लेकिन आपकी आंखों में स्ट्रेस बहुत ज़्यादा लगेगा, ओके, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लगेगा, जिसकी वजह से आपकी आईज कमज़ोर हो सकती है, आपको पेन बहुत ज़्यादा हो सकता है। तो हमारा जो नियर पॉइंट है, यानी नियर पॉइंट क्या, ऐसा डिस्टेंस जिस पे से ऑब्जेक्ट को हम आराम से देख पाएँ, ठीक है, बिना स्ट्रेन के, विदाउट स्ट्रेन के, ठीक है, स्ट्रेस डाले बिना आँख के, उसे हम कहते हैं नियर पॉइंट, और जो कि है 25 सेंटीमीटर। ऐसे ही हमारा एक फार पॉइंट भी होगा। फार पॉइंट जिस मतलब वो पॉइंट ज़्यादा से ज़्यादा दूर पॉइंट जिसको हम देख पाएँ हमारी आँख के थ्रू क्लियरली, ठीक है, और हमारी आंखों में स्ट्रेस स्ट्रेन कुछ भी ना पड़े, तो वो है इन्फिनिटी। हम इन्फिनिटी मतलब बहुत दूर तक, इन्फिनिटी यानी बहुत दूर तक चीज़ों को हम देख सकते हैं ना। यूं तो नहीं है कि हम बाज की नज़र रखते हैं, लेकिन यूं है कि हमें दिख जाएगा ये कोई ऑब्जेक्ट है। हम यूं नहीं बता सकते कि इतनी दूर खड़ी गाड़ी का नंबर क्या है, लेकिन हम ये बता सकते हैं कि वो हाँ वो गाड़ी है, ओके।
आगे आते हैं, अब आ जाते हैं डिफेक्ट्स के बारे में। डिफेक्ट्स क्या होते हैं? हमारी आंख में कुछ ना कुछ कमियां हो जाती हैं किसी ना किसी वजह से, तो उन्हें हम कहते हैं डिफेक्ट्स। तो सबसे पहला डिफेक्ट जो हम पढ़ने जा रहे हैं Myopia. Myopia के अंदर क्या होता है कि बंदे को, किसी भी इंसान को पास की चीज़ें तो बड़े आराम से दिख रही है, ठीक है, लेकिन दूर की चीज़ can't see the distant object, दूर की चीज़ों को ढंग से नहीं देख पा रहा है, ठीक है। इसका रीजन मतलब इसमें क्या होता है, जो इमेज जो बनती है ना, देखो इमेज कहाँ बननी चाहिए, रेटिना पे बननी चाहिए, ऐसे यहाँ बननी चाहिए, लेकिन कहाँ बन रही है, रेटिना से पहले ही इमेज यहाँ इस पॉइंट पे बनने लग रही है, तो इस वजह से उसको धुंधला दिख रहा है। इसके दो रीज़न हो सकते हैं। रीज़न नंबर वन कि भाई आपके जो आई लेंस है इसका जो कर्वेचर है वो बढ़ गया है, मतलब आपका जो आई लेंस है वो मोटा हो गया है। जितना ज़्यादा मोटा होएगा लेंस उसकी फोकल लेंथ उतनी ही कम होएगी। जैसा कि आप देख रहे हो इसकी फोकल लेंथ यहाँ आनी चाहिए थी रेटिना पे, लेकिन कम होके कहाँ हो गई, इस पॉइंट पे आ गई। या फिर क्या हो, आपका जो आई बॉल है उसकी लेंथ बढ़ जाए। कई बार देखो कई लोगों की आई बॉल लेंथ थोड़ी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से क्या होगा, अब रेटिना को एक्चुअल में होना यहाँ चाहिए था, लेकिन वो क्या होगा, बढ़ने की वजह से पीछे की साइड चला गया। तो ये दो रीज़न मेनली होते हैं जिसको Myopia होता है, ठीक है। कई बार आप देखते हो कि बच्चे जो पीछे बैठते हैं आपके दोस्त, उनको ब्लैक बोर्ड सही से नहीं दिख पा रहा, व्हाइट बोर्ड सही से नहीं दिख पा रहा। रीज़न क्या है, क्योंकि उन्हें दूर की चीज़ें सही से नहीं दिखती, पास की चीज़ें बिल्कुल सही दिखती है। ये मेनली आपको यंगस्टर्स में दिखेगा। यंग जो लोग होंगे ना, लगभग स्कूल एज या कॉलेज के जो बच्चे होंगे, उनको ये ऐसा चश्मा लगता होगा, उनको ये बीमारी होती है। अब इसको करेक्ट करने का भी तरीका क्या है, आप मतलब जिनको दूर की चीज़ें नहीं दिखती उनके लिए हम कौन सा लेंस प्रेफर करते हैं, कनकेव लेंस। अब मैं बताता हूँ वैसे क्यों। अब देखो कोई भी ऑब्जेक्ट है जो इन्फिनिटी पे है, उसकी वो अगर इस लेंस से पास होएगा हमारे आई लेंस से, तो फोकस पे उसकी इमेज कन्वर्ज होएगी, लेकिन फोकस इसका यहाँ बन रहा है, रेटिना पे बनना चाहिए था। अब क्या करते हैं, लेकिन क्या होता है उससे ना थोड़ा पास की चीज़ें था, पास की चीज़ें मतलब जैसे कि 100 सेंटीमीटर 150 सेंटीमीटर की चीज़ें, उसके लिए मतलब साफ से देख पा रहा है वो। तो क्या होता है एक्चुअल में कि तब यहाँ पे इमेज बन रही है इसलिए वो देख पा रहा है। अब हमें करना क्या है, हमें ये करना है कि अगर कोई चीज़ इन्फिनिटी पे भी हो, बहुत दूर हो, तो उसके लिए ये पॉइंट यानी 150 या फिर 100 सेंटीमीटर दूर जहाँ से वो देख पा रहा है उतनी दूर वो इमेज बननी चाहिए। तो ऐसा कौन सा लेंस है जो इमेज अपने लेफ्ट हैंड साइड बनवाता है, तो वो है कनकेव लेंस। अब यहाँ क्या हो रहा है, इन्फिनिटी से लाइट आई, जैसे ही शीशे से मतलब हमारे लेंस से टकराई, उसने क्या किया, डाइवर्ज कर दिया लाइट को, लेकिन पीछे की तरफ वो कहाँ जाके जुड़ी, इस पॉइंट पे जहां से उसे ढंग से दिखना शुरू हो रहा था। मतलब अभी भी ऑब्जेक्ट है तो इन्फिनिटी पे, लेकिन उसे लग क्या रहा है कि ऑब्जेक्ट कहाँ है, थोड़ा पास है, इन्फिनिटी से थोड़ा पास है, इसलिए उसकी इमेज कहाँ बन रही है, रेटिना पे बन रही है। ओके, अगर आपको ये बिल्कुल समझ में आ गया तो कमेंट सेक्शन पे एक थम्स अप कर, ज़रूर करें।
अब आता है हमारा सेकंड टाइप का डिफेक्ट जो कि है Hypermetropia. ये जस्ट Myopia का उल्टा होता है। जैसे अगर आपको Myopia आ गया तो ये भी आ जाएगा। Hypermetropia में क्या हो रहा है कि लोगों को दूर की चीज़ें बड़े आसानी से दिख रही है, लेकिन पास की चीज़ नहीं देख पा रही है। अगर जैसे आपने जो आपके घरों में ओल्ड एज आपके दादा दादी होंगे, आपने उन्हें देखा होगा, एक सेकेंड, दादा दादी होंगे ओल्ड एज पीपल, उनको देखा होगा, तो उन्हें ना पास की चीज़ें अखबार पढ़ने के लिए एक लेंस की ज़रूरत होती है। वो किस टाइप का लेंस होता है वो आगे हम देखेंगे। पास की चीज़ें नहीं दिख पा रही है। अब इसका रीज़न क्या हो सकता है? रीज़न ये होता है कि जो इमेज बन रही है ना वो रेटिना के पिछली साइड में बन रही है, समझे? इसके दो रीज़न बनते हैं, या तो आपका जो लेंस की फोकल लेंथ है वो बहुत ज़्यादा हो गई है, आपके आई लेंस की इसकी फोकल लेंथ है बहुत ज़्यादा हो गई है, फोकल लेंथ इतनी ज़्यादा हो गया कि वो रेटिना से भी पीछे इमेज बना रहा है। या फिर क्या हो गया, जो आपका आई बॉल है, आपकी जो आँख आँख है ना, उसका साइज छोटा हो गया है। ये दो रीज़न होते हैं मेनली बुजुर्गों में ये देखने को हमें मिलता है। एक सेकेंड, अब इसको कि ठीक कैसे कर सकते हैं? जैसा कि मैंने बताया था कि ये Myopia का जस्ट उल्टा है, तो हमारे पास कनकेव का उल्टा कौन सा लेंस होता है? कन्वेक्स लेंस, ठीक है। तो हम कन्वेक्स लेंस को यूज़ करके क्या होता है कि इसको हम ठीक कर सकते हैं। अब क्या होता है, किसी भी नॉर्मल इंसान के लिए नियर पॉइंट क्या होता है, 25 सेंटीमीटर। अच्छा, इसमें से ना न्यूमेरिकल आते हैं, न्यूमेरिकल आते हैं तो वो इन्हीं क्वेश्चंस पे आते हैं, इसको ज़रा ध्यान से समझना। अब किसी भी आम इंसान के लिए नियर पॉइंट क्या होता है, 25 सेंटीमीटर। 25 सेंटीमीटर पे कोई भी चीज़ रखते हैं ना, तो जिनको Hypermetropia है उनके लिए धुंधली दिखती है, क्योंकि इमेज कहाँ बन रही है, रेटिना के बिहाइंड बन रही है, रेटिना से पार बन रही है। तो ये क्या करते हैं कि अगर ये थोड़ा और दूर करके देखे चीज़ें तो क्या होता है, रेटिना पे इमेज बन जाती है। अब हमें एक ऐसा लेंस चाहिए कि जो हमारे पास की चीज़ को दूर दिखाए। तो अगर आपको कन्वेक्स लेंस के छठा केस याद है, जो छठी इमेज बनती है वो याद है, तो उसमें क्या होता है, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में हमने ऑब्जेक्ट को रखा होता है, और इमेज कहाँ बनती है, इन दोनों से परे इस साइड। तो यानी पास की चीज़ को इसने कहाँ दिखाया, दूर दिखाया। इसलिए हम कौन सा लेंस यूज़ करते हैं, कन्वेक्स लेंस यूज़ करते हैं। ओके, चलो पेन बदल लेते हैं एक बारी, अब हम नीले से लिखते हैं। ओके, अब होता है Hypermetropia. Hypermetropia मेनली ये भी ओल्ड एज पीपल में देखने को मिलता है। इसके अंदर क्या है, आपकी जो आई मसल्स हैं, मतलब आई के जो मसल्स हैं, सिलरी मसल्स हैं, वो बहुत ज़्यादा वीक हो चुके हैं, और जो आपका लेंस है, ऑप्टिकल लेंस है, ये थोड़ा रिजिड हो चुका है। एक्चुअल में होता तो फ्लेक्सिबल जेली टाइप है, ये थोड़ा रिजिड हो चुका है, जिसकी वजह से ये अपनी फोकल लेंथ जो है वो नहीं बदल पा रहा है, समझे?
अपनी फोकल लेंथ बदल नहीं पा रहा है। इसलिए क्या हो रहा है, ना इन्हें पास का दिख रहा, ना इन्हें दूर का दिख पा रहा, दोनों का ही ढंग से नहीं दिख पा रहा है। तो यूजुअली आपने अपने स्कूल की टीचर वीचर को देखा होगा कि इनके लिए कौन से लेंस होते हैं, इनके लिए होते हैं बाईफोकल लेंथ लेंस। आपने देखा होगा ना कईयों के चश्मे ऐसे होते हैं, यहाँ पे एक अलग लेंस होता है, यहाँ अलग लेंस होता है। तो यहाँ जो लेंस होता है ऊपर लगा होता है वो होता है कनकेव लेंस, और नीचे जो लगा होता है वो होता है कन्वेक्स लेंस। क्योंकि देखो अगर किसी को पास की चीज़ पढ़नी है तो वो यूं करके पढ़ सकता है, लेकिन आपको सामने तो दूर की चीज़ें तो हमेशा ही देखनी होती है, तो इसलिए ऊपर कनकेव लेंस होता है, नीचे कन्वेक्स लेंस होता है। ओके, आगे चलते हैं। अब आ गया हमारा फेवरेट टॉपिक जो कि है Prism. Prism आपने कुछ इस तरीके का होगा, जब आप लैब में जाओगे तो आप इस तरीके से देख पाओगे। Prism का काम क्या होता है? Prism जो होता है उसका जो मेन फंक्शन है जो हम पढ़ेंगे वो कि ये है कि जो वो वाइट लाइट होती है ना, जैसे सूरज की जो लाइट है जो आ रही है उसे हम वाइट लाइट कहते हैं, ठीक है, ये सेवन कलर से मिलके बना होता है। जैसे ही वो Prism से पार होती है ना तो वो देखो ये सेवन कलर्स में बढ़ जाता है, ठीक है। वाइट लाइट यहाँ से आई और ये देखो आप यहाँ पे सेवन कलर्स में ये बट गई, ठीक है, डिस्पर्स हो गई, अलग अलग हो गई। तो ये वाइट लाइट को क्या करता है, डिस्पर्स कर देता है। ओके, मेनली हम ये देखेंगे कैसे कर पाता है। सो, आप जैसे देख सकते हो यहाँ पे ये जो वाइट लाइट आई, ठीक है, आपको पता ही है जो हमारी लाइट होती है उसका ड्यूल नेचर होता है, रे और वेव नेचर दोनों होता है। रे की तरह भी बिहेव करती है और वेव की तरह भी बिहेव करती है। तो ये जो सेवन कलर्स हैं, ठीक है, जो सेवन कलर्स में ये बट जाती है उसे हम कहते हैं विबग्योर, ठीक है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं ये वॉयलेट है, इंडिगो, ये सीक्वेंस में ही लिखा होता है, ठीक है। सबसे नीचे वॉयलेट होता है और ऊपर जाते जाते वो हो जाता है रेड हो जाता है। ओके, इसके बारे में आप दे, ये देख ही सकते हैं। उसके बाद ऐसा होता क्यों है? होता इसलिए है क्योंकि इसकी ये आगे मतलब इसकी प्रॉपर्टी ही यही है, ठीक है। Prism की ये प्रॉपर्टी ही है कि ये वाइट लाइट को सेवन कलर में डिस्पर्स कर देता है। और अब हमें ये देखना है कि सबसे ज़्यादा कौन सा डेविएटेड होएगा, यानी कि सबसे ज़्यादा देखा जाए तो अपने देखो ये लाइन थी, इससे सबसे ज़्यादा कौन बेंड करा ये देखा जाए तो सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा तो वॉयलेट ने बेंड किया और सबसे कम किसने किया, रेड ने। तो हम ये कह सकते हैं ना कि जो हमारा डेविएशन है वेव्स का वो किस पे डिपेंड करता है, उनकी inversely proportional to the wavelength, यानी जिसकी जितनी ज़्यादा वेवलेंथ होएगी वो उतना ही कम डाइवर्ट करेगा। तो इससे हमें पता लगता है कि जो रेड है उसकी सबसे ज़्यादा वेवलेंथ है वो इसलिए वो सबसे कम डाइवर्ट किया है। वॉयलेट की सबसे ज़्यादा डेविएशन है, इसका मतलब क्या है, उसकी सबसे छोटी वेवलेंथ है। ओके, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। यानी सबसे ज़्यादा इसकी वेवलेंथ है, फिर उसके बाद इसकी, फिर इसकी, ऐसे करते करते सबसे कम है हमारे वॉयलेंट की वेवलेंथ। अच्छा, जितनी ज़्यादा वेवलेंथ, बड़ी वेवलेंथ होती है, वैसे वेवलेंथ को हम लैम्डा से लिखते हैं, जितना ज़्यादा लैम्डा होगा उतना ही कम म्यू होगा, मतलब फ्रीक्वेंसी, जिसकी जितनी ज़्यादा वेवलेंथ होगी उसकी फ्रीक्वेंसी उतनी ही कम होगी। ये भी चीज़ आपको याद रखना है। ओके, और वेवलेंथ क्या होती है? वेवलेंथ होती है C into mu, okay, C by mu, sorry C by mu होती है। ओके, गलत लिख दिया था मैंने। आगे चलते हैं। अब जो हमारे न्यूटन साहब हैं, इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया। इन्होंने क्या एक्सपेरिमेंट किया कि भाई अगर मैं एक Prism से दूसरे Prism में वाइट लाइट को जाने दूं, जैसे कि वाइट लाइट यहाँ से आई, जब ये पहले Prism से निकलेगी तो सेवन कलर्स में बढ़ जाएगी, ठीक है। अगर इसके आगे मैं एक और Prism रख दूं तो क्या होगा, ये Prism क्या करेगा, सभी की सभी लाइट्स को वापस से कंबाइन करके वाइट लाइट में कन्वर्ट कर देगा। और अगर आप ध्यान से देखें तो ये एक टाइप से आपका जो रेक्टेंगुलर स्लैब वाला एक्सपेरिमेंट था वैसा ही नहीं बन गया। अगर आप इस लाइन को ऐसे सीधा सीधा बढ़ाएं तो ये और ये आपस में पैरेलल होएंगी, समझे? यही बात तो थी, यही इन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में देखा और यही मैंने यहाँ पे बता रखा है। आगे चलते हैं। इसके बाद आता है total internal reflection. This is reflection not refraction, this is reflection. इसके अंदर क्या होता है कि जब भी लाइट अपने किसी भी डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम के अंदर जा रही होती है, अगर वो एक पर्टिकुलर एंगल पे जाए, जिसे हम कहें क्रिटिकल एंगल, तो क्या होगा, वो वापस से उसी मीडियम के अंदर आ जाएगी। हैं, जैसे कि सपोज करो ये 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 चीज़ मेनली आपको कहाँ देखने को मिलती है, ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन के अंदर देखने को मिलती है। जो आजकल ऑप्टिकल फाइबर चल रही है ना, जियो वायर वगैरह वगैरह, उसके अंदर इसी टेक्नोलॉजी का यूज़ करके आपको मतलब इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड की जाती है, क्योंकि देखो सिग्नल भी एक वेव की तरह ही ट्रेवल करता है। तो सपोज करो ये डेंसर मीडियम है, ये रेयरर मीडियम है। अगर मैं ये जैसे ये इंसिडेंट एंगल हुआ, ठीक है, इंसिडेंट रे हुई, ये उसका इंसिडेंट एंगल हुआ, ओके। अगर मैं इस रे को इंसिडेंट एंगल या उससे ज़्यादा बड़े एंगल पे डालूं, समझे, तो क्या होगा, अगर इंसिडेंट एंगल पे डाली है तो जो ये लाइट है ये रिफ्लेक्ट होके कैसे जाएगी, वो सीधी सीधी इसी इसी की बाउंड्री पे चलती हुई जाएगी। अगर मैंने ये एंगल बढ़ा दिया तो वापस से वो इसी मीडियम में आ जाएगी, समझे। तो इसलिए ऑप्टिकल फाइबर में जो हमारा सिग्नल है वो ऐसे ट्रैवल करता है, यूं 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 ऐसे करते हुए, ओके। अब इसके अंदर कंडीशन क्या है, सबसे पहली कंडीशन क्या है कि जो लाइट है वो कहाँ से कहाँ जानी चाहिए, डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम पे जानी चाहिए। और दूसरी बात क्या, जो एंगल ऑफ इंसिडेंट है वो क्रिटिकल एंगल से बड़ा बड़ा होना चाहिए, ओके।
इसी की वजह से हमको रेनबो देखने को मिलता है। अभी आप आगे देख पाएंगे ऐसा क्यों होता है। अब जो ये आपका रेन मतलब <clears throat> वाटर ड्रॉपलेट होती है वो एक Prism की तरह एक्ट करती है, समझे, जिसके अंदर जैसे ही लाइट आई तो इसने रिफ्रैक्शन के थ्रू इसको अंदर की तरफ बेंड कर दिया, और फिर क्या हो रहा है, डिस्पर्जन हो रहा है। डिस्पर्जन किस में हो रहा है, और वाइट लाइट का विबग्योर के अंदर हो रहा है, समझे। ये जो आप देख रहे हो ना अलग अलग रेज बट रही हैं, ठीक है, विबग्योर बन रहा है अंदर। फिर क्या होता है, इसमें होता है Total internal reflection. ये देखो वापस से अंदर ही रिफ्लेक्ट हो गई। वाटर क्या है, एक डेंसर मीडियम है। एयर क्या है, एक रेयरर मीडियम है, ओके, रेयरर मीडियम है, ठीक है। तो डेंसर से रेयरर में जा रही थी, एक पर्टिकुलर एंगल पे डलती है, क्योंकि देखो इस जो हमारी वाटर ड्रॉपलेट्स होती है इसका साइज छोटा होता है, बहुत छोटा होता है। हमेशा आपको बारिश के बाद इंद्रधनुष देखने को मिलेगा, बारिश चलते हुए कभी भी आपको रेनबो इंद्रधनुष देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये जो वाटर ड्रॉपलेट्स होती है बहुत ही ज़्यादा स्मॉल होती है, ये हवा में लटकी रहती है काफ़ी टाइम तक, सस्पेंडेड रहती है, ओके। तो ये रिफ्लेक्ट हुई अंदर की तरफ, Total internal reflection हुआ, और ये वापस से रिफ्रैक्ट हुई। यहाँ पे दो बार यहाँ पे क्या हुआ है, रिफ्रैक्शन हुआ है, एक बार एक बार Total internal reflection हुआ है और डिस्पर्जन भी एक ही बार हुआ है, ओके। आगे चलते हैं। यही बता रखा है कि जो वाटर ड्रॉपलेट्स है बहुत छोटी होती है, ये हवा में सस्पेंडेड रहती है, ठीक है, और ये किसकी तरह बिहेव करती है, ग्लास Prism की तरह बिहेव करती है। और वाटर जो है वो लाइट जो है इसके अंदर एंटर करता है, वो डिस्पर्स होता है, रिफ्रैक्ट होता है। यही सब चीज़ें मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, आप इसे पढ़ भी सकते हैं। अब आता है हमारा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक। इस टॉपिक से लगभग लगभग आपको कई सारे क्वेश्चंस के आंसर इसी टॉपिक से मिलेंगे। अब क्या होता है, जैसे आपको पता है हमारा जो एटमॉस्फेयर है वो बहुत सारी लेयर से मिलके बना है। एक सेकंड में पानी पी लूँ। ओके, सो आपको पता है जैसे हमारा जो <clears throat> एटमॉस्फेयर है वो बहुत सारी लेयर से मिलके बना है, जैसे ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, मीजोस्फियर, ठीक है, आइनोस्फीयर, थर्मोस्फीयर, एक्सोस्फीयर, इन सब लेयर से मिलके हमारा एटमॉस्फेयर बना है। और ये तो सिर्फ हमारा एटमॉस्फेयर है। अगर कोई सपोज करो बाहर से लाइट आ रही है, किसी स्टार से लाइट आ रही है, तो बीच में कई एटमॉस्फेयर उसने पार भी तो करे हैं, चाहे वो माइन्यूट ही क्यों ना हो, छोटे क्यों ना हो, लेकिन उसने पार करे हैं। तो उसकी वजह से क्या होता है, जैसे जैसे मतलब देखो हर एक एटमॉस्फेयर की लेयर का अलग प्रॉपर्टी होती है। जैसे आप ट्रोपोस्फियर देखो, ट्रोपोस्फियर में आपको सारे डस्ट पार्टिकल वगैरह वगैरह सारी गैसेस मिल जाएंगी। स्ट्रेटोस्फियर में आपको बहुत कम गैसेस मिलेंगी, ओजोन मिलेगा। आइनोस्फीयर में कोई गैस आपको मिलेगी नहीं, मेनली क्रिस्टल्स मिलेंगे, ठीक है। उसका टेम्परेचर भी minus eighty eight point seven degree Celsius होता है, समझे, आइनोस्फीयर का। उसके बाद सॉरी मीजोस्फीयर का, आइनोस्फीयर में आपको सिर्फ आयंस मिलेंगे, ठीक है, गैसेस नहीं मिलेंगे, गैसेस के आयंस मिलेंगे। तो सबकी प्रॉपर्टी अलग अलग होती है, सबका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी अलग अलग होता है, ओके।
तो हमारे एटमॉस्फेयर का बहुत रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बहुत अलग अलग है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, रिफ्रैक्टिव मतलब एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन हो रही है। अब इस वजह से हमें क्या क्या चीज़ देखने को मिलती है। जो हमारा स्टार है, कोई भी ऑब्जेक्ट है, सपोज करो आपने किसी भट्टी या फिर किसी भी अवन के पीछे की कोई चीज़ आप देखोगे तो आपको वो थोड़ा शेक करती हुई दिखेगी, फ्लिकरिंग होती हुई दिखेगी, समझे आपको? क्योंकि क्या हो रहा है उस वक्त जो एयर है टेम्परेचर उसका बढ़ा, तो उसकी वजह से उसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो चेंज हुआ, समझे, चेंज होता जा रहा है, तभी आपको वो चीज़ हिलती हुई दिख रही है। आपके जो स्टार्स हैं, ठीक है, एक्चुअल हाइट से बड़े ऊपर दिखते हैं, मतलब जितना वो डिस्टेंस होता ही है उससे ज़्यादा दूर वो आपको दिखते हैं आपके स्टार्स। और क्या है, आपको जो सनसेट है और सनराइज है वो उसमें आपको डिले और एडवांस देखने को मिलता है। जैसे सूरज जब उगता है एक्चुअल में उस टाइम वो उगा नहीं होता है, उस टाइम उससे दो मिनट बाद उगता है वो, जब हमें दिख रहा होता है। जैसे सपोज करो अभी हमें सूरज दिखा सात बजे, ठीक है, सुबह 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 हमने देखा सूरज अभी अभी उगा है सात बजे, लेकिन एक्चुअल में वो हमारी धरती पे कब उगता है, सात बज के दो मिनट पे। ये आगे मैं <clears throat> बताऊंगा ऐसे कैसे होता है। सबका रीजन यही है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। ओके, एक सेकेंड, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। और क्या है, जो आपका जो सूरज है जब शाम को ढल रहा होता है तो आपको थोड़ा फ्लैट सा दिखता है ऐसा, उसके पीछे भी यही रीज़न है, ठीक है। प्लस आपका जो आपने बचपन में पोएम भी गाई है ना, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, जो आपका स्टार है वो चमकता क्यों है, ठीक है, ट्विंकल क्यों करता है, उसके पीछे भी यही रीज़न है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। अब इसको हम एक एक करके पढ़ते हैं इन सभी टॉपिक्स को, इसके बाद स्कैटरिंग रह जाएगा, वो भी हम करेंगे इसी video में, तो थोड़ा पेशेंस बनाए रखें। वो स्टार्टिंग में जो लिस्ट में बताता हूँ ना कि ये ये चीज़ें है, इसका मतलब आपको इनडायरेक्टली मैं इंडिकेशन दे रहा हूँ कि 25 मिनट तो मुझे झेल ही लेना। ओके, तो आपको कुछ देख सकते हैं, स्टार कुछ इस तरीके से आपको चमकता हुआ टिमटिमाता हुआ दिखता है, ठीक है, उसकी लाइट कभी कम होती है कभी ज़्यादा होती है। ऐसा क्यों है? जैसे कि आप देख सकते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट हो, ठीक है, वो फायर के बिहाइंड रखा हो किसी या फिर हॉट सरफेस के पीछे रखा हो, तो क्या होता है उस हॉट सरफेस पे जो एयर होगी वो गर्म होएगी, जिसकी वजह से क्या होगा, जो गर्म हवा है वो ऊपर जाएगी, ठंडी हवा नीचे जाएगी, जिसकी वजह से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है उस एरिया का, उस हवा का, वो बार बार चेंज हो रहा है, जिसकी वजह से आपको चीज़ें हिलती हुई दिखती है। ओके, आपको फ्लक्चुएट होती हुई दिखती है। ऐसे ही क्या होता है, जो हमारे जो मैंने जैसे आपको बताया, हमारे एटमॉस्फेयर की काफ़ी सारी लेयर हैं, troposphere, stratosphere, mesosphere, ionosphere, thermosphere, exosphere, इतनी सारी लेयर्स हैं, ठीक है। तो इन सब का टेम्परेचर भी अलग होता है। जैसे कि जो आइनो जो हमारा स्ट्रेटोस्फीयर होता है उसका माइनस ट्वेंटी के अंदर टेम्परेचर होता है, और जैसा इसका बताया मैंने आइनोस्फीयर का माइनस एट्टी एट होता है, मेसोस्फीयर का, आइनोस्फीयर का थोड़ा ज़्यादा होता है, समझे। तो ऐसे टेम्परेचर के अंदर वेरिएशन देख रहे हैं ना, तो जो लाइट आती है इतने सारे सरफेस को पार करते हुए, तो क्या वो सीधी तो आएगी नहीं, वो बार बार रिफ्रैक्ट होती हुई आएगी, जिसकी वजह से क्या होगा, हमें जो चीज़ें हैं वो आगे पीछे दिखती हैं, ठीक है। हमारा जो एक्चुअल में तो स्टार होता यहाँ है, लेकिन हमें दिखता इधर है, यानी ज़्यादा ऊंचा दिखता है, क्योंकि हमारे एटमॉस्फेयर की काफ़ी सारी लेयर्स में से लाइट होके आ रही है, तो वो रिफ्लेक्ट हो रही है, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं। लाइट आई यहाँ से, कभी वो इधर जा रही है रिफ्लेक्ट होके, कभी इधर इधर इधर। हमें क्या होता है, वो एक जगह नहीं दिखता, ठीक है, वो कभी इधर दिख रहा है, कभी इधर दिख रहा है, कभी इधर दिख रहा है, इसलिए वो क्या हो रहा है, फ्लक्चुएट कर रहा है अपनी जगह से, ठीक है, फ्लिकरिंग हो रही है। और क्या हो रहा है, ट्विंकल कर रहा है। कभी क्या होता है, देखो जो लाइट हमारे पास आ रही है ना, वैसे फिजिक्स का ज़्यादा टॉपिक हो जाएगा, आप इतना समझ लीजिए, लाइट की जो इंटेंसिटी है वो डिस्टेंस पे भी डिपेंड करती है, ठीक है, कितनी दूरी से वो आ रही है। तो ज़्यादा स्टार्स आपको पता है हमसे बहुत दूर होते हैं, प्लैनेट्स पास होते हैं, स्टार बहुत दूर होते हैं, तो वहाँ से लाइट आ रही है तो उसकी इंटेंसिटी कभी कम होएगी कभी ज़्यादा होएगी। इंटेंसिटी यानी चमक, जैसे आप इसको देख पा रहे हैं, समझे। अब आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक कि जो स्टार्स हैं, ठीक है, जैसे सन भी एक हमारा स्टार है, ठीक है, वो अगर होरिजन पे हो तो हमें वो क्या दिखेंगे, होरिजन से ऊपर दिखेंगे। एक्चुअल में वो यहाँ ना दिख के वो आपको दिखेंगे कुछ इस पोजीशन पे। ऐसा क्यों होता है? अब सपोज करो जो हमारा सन है, इसने सीधी सीधी काफ़ी सारी रेज पे, मतलब हमारी अर्थ पे डाली, तो कुछ यहाँ गई, कुछ यहाँ गई, एक यहाँ गई, ठीक है, वो अंदर की तरफ रिफ्लेक्ट होती होती यहाँ पे जो बंदा खड़ा है समय उसको दिखी, यहाँ वाले को तो चलो ठीक है पहले दिख चुकी, यहाँ वाले को पहले ही दिख गई, मतलब होरिजन से जब ऊपर जाएगा तभी तो सन राइज होएगा। अब उसे होरिजन पे आने से पहले ही सूरज दिख रहा है, क्योंकि उसके लिए तो सूरज क्या है, वो यहाँ पे है सूरज, समझे। यही रीजन है क्यों जो हमारे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है अर्थ के एटमॉस्फेयर का, वो इंक्रीज होता है टॉप से बॉटम, मतलब ऊपर से ऊपर वाले का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होता है, नीचे वाले का ज़्यादा, फिर और उससे नीचे वाले का और ज़्यादा, ऐसे करते करते जो सबसे लोअर है उसका सबसे ज़्यादा आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देखने को मिलता है, जिसकी वजह से जब स्टार, कोई भी स्टार मेनली सन, होरिजन के पास पहुंच जाता है तो क्या हो रहा है, लाइट ट्रैवल कहाँ कर रही है, फ्रॉम रेयरर मीडियम। देखो मैंने क्या कहा था, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा है और नीचे वाले का, सॉरी ऊपर वाले का कम है, नीचे वाले का ज़्यादा है, ठीक है। तो रेयरर से डेंसर की तरफ मूव कर रही है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, वो नीचे की तरफ बेंड करेगी, यानी कोई लाइट ऐसे जाने वाली थी ना सीधी, वो नीचे की तरफ बेंड करेगी और हमें यहाँ वाले बंदे को दिखेगा कि भाई सूरज तो उग चुका है। इसका डेविएशन लगभग दो मिनट का होता है, मतलब दो मिनट पहले हमें सूरज उगता हुआ और ढलता हुआ दिख जाता है, यानी अगर सूरज ढल भी गया ना, उसके दो मिनट बाद तक भी हमें दिखेगा और सूरज उगने से दो मिनट पहले भी हमें दिखेगा। ओके, सेम यही ऑप्शन है, मतलब एडवांसिंग ऑफ सनराइज और सनसेट का भी मैंने आपको बता दिया। सेम रीज़न है, वहीं पे रेयरर टू डेंसर जा रही है वगैरह वगैरह, यही सब कुछ है। दो मिनट का हमें एडवांस देखने को मिल रहा है। अब आता है कि जो हमारे स्टार्स हैं वो ट्विंकल क्यों करते हैं। मैं आपको इस स्लाइड पे वापस लेके जाना चाहूँगा। नेक्स्ट पे आते हैं, इस पे देखिए। अब क्या है, लाइट जो है अलग-अलग मीडियम से होके जा रही है, अलग-अलग लेयर से होके जा रही है, तो कभी कम आ रही है कभी ज़्यादा आ रही है, ठीक है, डिस्टेंस भी बहुत ज़्यादा है, इसलिए जो है आ, हाँ इसलिए जो है हमें बहुत सारे मतलब स्टार्स बहुत दूर हैं, बहुत सारे अलग-अलग एटमॉस्फेयर से आ, वो आ रही है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन बहुत सारे एटमॉस्फेयर से आ रही है, तो बहुत सारी एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन हो रही है, जिसकी वजह से वो फ्लक्चुएट होता हुआ दिखता है अपनी पोजीशन से, प्लस उसकी इंटेंसिटी जो है ना वो वेरी बहुत करती है। इंटेंसिटी यानी चमक बहुत वेरी करती है, इसलिए जो स्टार्स है ना वो कभी थोड़े कम चमकते दिखते हैं, कभी ज़्यादा चमकते हुए दिखते हैं। स्टार्स की यही पहचान है कि वो कभी कभार कम चमक रहे होते हैं, कभी कभार ज़्यादा चमक रहे होते हैं। विद इन सेकेंड्स में उनकी इंटेंसिटी कम ज़्यादा होती रहती है। अब आते हैं स्कैटरिंग ऑफ लाइट। स्कैटरिंग क्या होती है? अब देखो दो चीज़ें आप समझ लेना, एक होता है डिस्पर्जन और एक होता है स्कैटरिंग। स्कैटरिंग होता है कि लाइट ऐसे फैल जाना, समझे, और डिस्पर्जन होता है वाइट लाइट से, वाइट लाइट से सेवन कलर्स में बिखर जाना, समझे। डिस्पर्जन होता है वाइट लाइट ली Prism के थ्रू आपने निकाली तो वो सेवन कलर्स में यानी विबग्योर में बट गई। ओके, डिस स्कैटरिंग में क्या होता है? स्कैटरिंग में होता है कि जैसे कि आपने पिछले साल नाइन्थ में पढ़ा भी होगा Tyndall effect, ठीक है, Tyndall effect आप जैसे कि ये आपको सर्दियों के मौसम में देखने को मिलेगा कि भाई पेड़ों के बीच में से जब लाइट आती है, पेड़ों के बीच में से लाइट आती है तो लाइट तो स्ट्रेट लाइन में आ, मतलब चलना चाहिए, लेकिन वो कैसे आ रही होती है, ऐसे फैलती हुई आ रही होती है, समझे। तो इसे कहते हैं स्कैटरिंग, यानी spreading of light in various direction through colloid medium, colloid particles, उसे हम कहते हैं स्कैटरिंग। जैसे देखो आ, सर्दियों में ही क्यों देखने को मिलती है, क्योंकि उस टाइम एयर के अंदर क्या होता है, प्लस में जो हमारे फोग फोग होता है उसके पार्टिकल्स होते हैं। वो कैसे पार्टिकल होते हैं, कोलॉइड पार्टिकल्स होते हैं, बहुत छोटे पार्टिकल्स होते हैं हवा में जो सस्पेंडेड रहते हैं। तो जैसे हमारा वो था डिस्पर्जन था, वैसे ही हमारी स्कैटरिंग किस पे डिपेंड करती है, वेवलेंथ पे, यानी जिसकी वेवलेंथ जितनी ज़्यादा होगी, वैसे वेवलेंथ का साइन ये नहीं होता, लैम्डा होता है, ठीक है, जिसकी वेवलेंथ जितनी ज़्यादा होगी स्कैटरिंग उतनी कम होगी, जिसकी वजह से हमें क्या पता लगता है कि जो रेड कलर है उसकी स्कैटरिंग सबसे कम होएगी, क्यों, उसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है।
ओके, यही सब मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। अब आपको देखेंगे कि इसका हम कैसे मतलब कलर्स कैसे डिपेंड करते हैं। जितने भी अब इससे हमें ये पता लगता है कि हमारा जो स्काई है वो दोपहर के टाइम पे हमें नीला क्यों दिखता है, वो भी हम इसमें देखेंगे। जितने भी पार्टिकल्स जो बहुत ही ज़्यादा पतले होंगे, मतलब बहुत ही फाइन होंगे, बहुत छोटे होंगे, वो क्या करेंगे, मेनली स्कैटर करेंगे ब्लू कलर को, ठीक है। क्यों? उसकी वेवलेंथ जो है वो थोड़ी छोटी है एज कंपेरेटिव टू, और क्योंकि ब्लू इंडिगो और वॉयलेट का एक पूरा ग्रुप होता है, जब ये पूरा ग्रुप स्कैटर होता है, क्योंकि इनकी वेवलेंथ छोटी है, तो मेनली ब्लू कलर डोमिनेट करता है, मैं आपको बता देता हूँ अभी से। उसके बाद आता है मीडियम कलर के, मीडियम साइज के जो पार्टिकल्स होते हैं वो मेनली रेड कलर को स्कैटर करते हैं, ठीक है। इसलिए हमें जो हमारा सनसेट और सनराइज के टाइम पे सूरज जो है वो मतलब आसमान जो है वो लाल दिखता है। जो लार्ज पार्टिकल्स होते हैं जैसे वाटर मॉलिक्यूल्स हो गए, ठीक है, बादल के मॉलिक्यूल्स हो गए, वाटर मॉलिक्यूल्स हो गए, ये क्या करते हैं, ये वाइट लाइट को फैलाते हैं, ठीक है, वाइट कलर को फैलाते हैं, समझे। अब आपको ये चीज़ इतनी अगर आपने समझ ली तो आगे की चीज़ें समझनी और आसान हो जाएगी आपके लिए। आगे देखते हैं, Wavelength of red colour, red colour की जो वेवलेंथ है ब्लू से लगभग इतने टाइम ज़्यादा होती है। अब इसमें लिखा हुआ है कि एंगर सिग्नल या फिर जो डेंजरस के सिग्नल होते हैं, डेंजर सिग्नल होते हैं, जैसे रेड लाइट्स हो गई, ठीक है, कोई भी ऐसा स्टॉप का निशान हो गया, वो रेड कलर में ही क्यों लिखा जाता है? मैं भी रेड कलर में क्यों दिख रहा हूँ, लिख रहा हूँ, समझे। अब जैसे कि मैं ब्लू में लिखूंगा इसे, तो आपको थोड़ी इंटेंसिटी देखो, इसकी इंटेंसिटी ज़्यादा है, आपको ज़्यादा चमकता हुआ दिख रहा है, और ये आपको थोड़ा कम चमकता हुआ दिख रहा है, इंडिगो कलर है ये, ओके। अगर मैं और लूँ, वॉयलेट कलर ले लूँ, ये आपको थोड़ा कम और चमकता दिखेगा, इससे कम चमकता, सबसे ज़्यादा चमक ये रहा है, क्यों? ये सबसे कम स्कैटर करता है। जो वॉयलेट सॉरी रेड कलर होता है ये लीस्ट स्कैटर करता है, लीस्ट स्कैटर करता है, ये सबसे कम स्कैटरिंग करता है, ठीक है। इसकी स्कैटरिंग होना ना के बराबर है। तभी जो लेज़र के अंदर कलर होता है ना, लेजर्स, आपने कभी देखा लेज़र कभी ब्लू कलर की आती है? नहीं, मेनली रेड कलर की आती है लेज़र। क्यों? क्योंकि वो स्कैटर नहीं करती फॉग के अंदर, ठीक है, किसी भी मतलब मीडियम में वो नहीं करती। अब जैसे सर्दियों में हम ब्लू कलर के बोर्ड्स लगा दें तो क्या होगा, ब्लू कलर तो बहुत ईजिली स्कैटर हो जाता है, ठीक है, ये तो छोटे पार्टिकल से ही हो जाते हैं। तो हमारे जो डेंजर सिग्नल है स्टॉप वगैरह के, वो हमें दिखेंगे ही नहीं, इसलिए हम रेड कलर को चूज़ करते हैं, क्योंकि वो कितने ही छोटे पार्टिकल्स हों उससे स्कैटर नहीं कर सकते हैं, और ये लॉन्ग डिस्टेंस तक विजिबल होते हैं, ठीक है। आपको मैं ये देखो लाल कलर आपको अलग से चमकता हुआ दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब जबकि अगर मैं कोई और कलर लेके आऊँ ना, जैसे ग्रीन भी लाऊं, ग्रीन इतना हुआ चमकता हुआ आपको नहीं दिखेगा, आपको मैं सभी कलर्स दिखा भी देता हूँ, ठीक है। कहाँ गया येलो, तो मुझे यूं ही नहीं दिख रहा स्क्रीन पे, ओके। और रेड देख लो, ठीक है, आपको सबसे ज़्यादा चमकदार कलर जो बिल्कुल भी स्कैटरिंग नहीं कर रहा है, ये देखो येलो तो आपको इतना अच्छे से दिख भी नहीं रहा, ब्लू ग्रीन ये सारे आपको कलर यहीं पे दिख चुके हैं। तो सबसे कम स्कैटरिंग कौन सा करता है, रेड कलर। ये फॉग वगैरह स्मोक में भी डिस्पर्स नहीं होता है, स्कैटरिंग नहीं होती है इसकी, और ये लॉन्ग डिस्टेंस तक विजिबल होता है।
उसके बाद आता है, एक सेकेंड, उसके बाद आता है कि जो ब्लू कलर होता है हमारे स्काई स्काई का, पूरे जब एकदम बिल्कुल साफ दिन निकलता है, बिल्कुल साफ होता है, तो क्या होता है कि हमारा जो आसमान है वो नीला दिखता है। ऐसा क्यों होता है? ठीक है, जो अपर लेयर होती है ना एटमॉस्फेयर की, उसमें बहुत फाइन पार्टिकल्स होते हैं, समझे? वो किसके? वाटर वेपर्स और गैसेस के। अब मैंने क्या कहा था, फाइन पार्टिकल किसको स्कैटर करेंगे? ब्लू कलर को स्कैटर करेंगे। तो ये सबसे ज़्यादा ब्लू कलर को स्कैटर कर देते हैं। अब कोई कलर सबसे ज़्यादा फैल गया है तो आपको सबसे ज़्यादा दिखेगा भी वही, तो इसलिए हमारा जो स्काई है वो आपको ब्लू कलर का दिखता है। अब देखो रेड वगैरह तो फैले ही नहीं, तो आपको दिखेगा क्या? नहीं, वो नहीं दिखेंगे। जो सबसे ज़्यादा फैल गया कलर वही दिखेगा ना। अब आता हूँ, हाँ ओके, जो आपका सनसेट और सनराइज, सॉरी ये तो एस्ट्रोनॉट है। एस्ट्रोनॉट को जो आसमान है, जब कोई कोई बच्चा, कोई मेरे फेवरेट स्टूडेंट हैं कहीं जो एस्ट्रोनॉट बनना चाहते हैं, अगर जब वो एस्ट्रोनॉट बन जाएं उनको मैं ज़रूर कॉन्ग्रेचुलेट करूँगा। एस्ट्रोनॉट बनने के बाद जब आप स्पेस में जाते हो तो चीज़ें जो होती हैं, आपको जो आसमान है वो काला क्यों दिखता है, ब्लैक कलर का क्यों दिखता है, डार्क कलर का क्यों दिखता है? क्योंकि देखो आसमान में कोई एटमॉस्फेयर है ही नहीं, ठीक है। एटमॉस्फेयर तो मेनली आपको धरती या प्लैनेट्स में दिखेगा ना, वहाँ पे तो कोई एटमॉस्फेयर है ही नहीं आ, हमारे स्पेस के अंदर, तो कोई लाइट की स्कैटरिंग नहीं हो रही, कोई कलर फैल ही नहीं रहा, तो आपको क्या कलर दिखेगा? कुछ भी नहीं, कोई कलर ही नहीं दिख रहा, तो आपको डार्क कलर ही दिखेगा सिर्फ, समझे? अब आता है कि जो क्लाउड्स हैं वो वाइट क्यों दिखते हैं? अगर आपको ये याद हो, आ, कुछ ज़्यादा ही होच पोच हो गया तो एक सेकेंड, ओके, अगर आपको याद हो मैंने क्या कहा था, जो लार्ज पार्टिकल्स होते हैं वो किस कलर को स्कैटर करते हैं? वाइट कलर को सबसे ज़्यादा स्कैटर करते हैं, समझे? तो अब आप देखें तो जो आ, मैंने क्या कहा था, वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, एच टू ओ के जो मॉलिक्यूल है, वाटर वेपर्स हैं, वो सबसे ज़्यादा किसको, मतलब उनका एक ग्रुप बन गया, सपोज करो उनका एक ग्रुप बन गया, कंडेंस हो गए, चिपक गए, ठीक है, वाटर वेपर्स कंडेंस हो गए, चिपक गए, उनका एक ग्रुप बन गया, जिसकी वजह से क्या होगा, वाटर ड्रॉपलेट्स बनेगी और उनका साइज कैसा होगा, बड़ा साइज। अब मैंने क्या बताया था, बड़े साइज के जितने भी पार्टिकल्स होंगे वो वाइट वाइट लाइट को स्कैटर करेंगे तो कैसे दिखेंगे, वाइट ही दिखेंगे। वो सभी कलर्स को स्कैटर कर रहे हैं, सारे के सारे कलर्स को स्कैटर कर रहे हैं, इसलिए वो वाइट दिख रहे हैं, ठीक है, क्योंकि देखो सभी कलर्स स्कैटर हो गए हैं, अब उनको कंबाइन करेंगे तो वाइट ही कलर बनेगा। उसके बाद आता है जो सनराइज और सनसेट के टाइम पे हमारा जो आसमान है वो लाल क्यों दिखता है। इसके लिए मैंने आपको स्टार्टिंग में जो मैंने लिस्ट में बताया था वही है, जब सन जो है हॉरिजन के पास पहुंच जाता है तो जो सन की लाइट है उसे ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ता है। आपको पता ही है जो हमारा धरती है वो कुछ इस शेप की है, ये तो कुछ ज़्यादा ही अच्छी शेप बना दी मैंने, एक सेकेंड, वो कुछ इस शेप की है, मतलब ऊपर से, मतलब अगर देखा जाए तो कुछ ओवल से शेप किया है ऐसे, ये डिस्टेंस कम है, ये डिस्टेंस ज़्यादा है, ओके।
तो जब सनसेट हो रहा होगा तो यहाँ पे होगा हमारा सन। तो अब इसको देखो यहाँ तक पहुँचने के लिए ज़्यादा डिस्टेंस कवर करना पड़ रहा है एज़ कंपेरेटिव टू जब वो ऊपर था, बिल्कुल ऊपर था। तो क्या होता है, डिस्टेंस ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ रहा है। जो ब्लू लाइट है वो तो पूरी ही स्कैटर हो चुकी है, अब जो पूरी, अब इस टाइम पे पूरी स्कैटर हो चुकी है, बचा क्या आपके पास, सिर्फ रेड लाइट बची। तो ये क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको ज़रूर याद करना। इसके ऊपर ये जितने भी मैंने लिखे हुए ना डायरेक्ट आंसर्स हैं, ये डायरेक्ट आंसर्स है। अगर आप इसको याद कर लेंगे तो आपके एनसीईआरटी के डायरेक्ट क्वेश्चन के ऊपर आंसर बनते हैं, मतलब डायरेक्ट क्वेश्चंस ही हैं ये, वो आपको आ जाएंगे। ओके, और अगर आपको ये video पसंद आई है प्लीज़ अपने दोस्तों को कहिए सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करवाइए अपने दोस्तों से, खुद कमेंट भी कीजिए, ये भी तो बनता है यार, आपके सर इतनी मेहनत करते हैं आपके लिए कमेंट तो बनता है, एक, एक छोटा सा कमेंट आपका एक दिन बना देता है। प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए, किया कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और thank you for listening and God bless you all.